अरहर मादे मित्रो रुद्राक्ष के बारे में तो आपने बहुत सुना होगा आज मैं आपको 13 मुखी रुद्राक्ष की बहुत अद्बुत जानकारी देता हूँ 13 मुखी जो रुद्राक्ष होता है उसके अंदर 13 लाइने होती है यह होते हैं सारे तेरा मुति का कलेक्शन, इसमें तेरा लाइने होती है, यह असली नेपाल का होता है, तेरा मुति रुद्राच इंद्रदेव का स्वरूप होता है, इंद्रदेव की शक्तियां उसमें विराज मानों होता है, जो भी व्यक्ति इसको पहनता है, उस व्यक्ति क इसको पूजन करता हुश व्यक्ति को इंद्रदेव जैसा इस्थान प्राप्त होतां यह बात सक्त है दूसरा इसके अंदर कामदेव भगवान आपने नाम सुनाओ काम देव काम देव जो है वो सुखों के और भोगों के देवता है तो उसके साथ साथ जिस व्यक्ति को अपने वीर में धातुओं की कमी होती है जिस व्यक्ति की इच्छाओं की पूर्ती नहीं होती जिस व्यक्तियों के वैवाहिक जीवन के सुख में कमी जिस व्यक्ति को शुक्र ग्रह से सम्भंदित कोई भीपीडा होती है उसके लिए यह तेना मुखिल उद्राक्ष बगवान शंकर का think Also the dark का एक दम आशिरवाद है उस्युक्तियों को उस सारी सिध्यों की प्राप्ति उत्य उती है उन रुद्राक्ष है तो लग्जरी लाइफ में बड़ा घर चाहिए तो और बड़ा चमकदार चाहिए उसके लिए उत्तम है जिसको बड़ी गाड़ी चाहिए और चमकदार चाहिए मतलब ये आपके जीवन को चमक को बढ़ा देती है आपके अंदर आपके चहरे की चमक को बढ़ा देती है आपके सुखों में व्रधी करती है ये तेरा मुखे रुद्राप्षा देखेंगे आप अति उत्तम क्वालिटी के हैं असली नेपाल के हैं ऐसा कलेक्शन आपको जल्दी से किसी के पास मिलेगा नहीं सारे दाने 25 mm, 26 mm, 24 mm जो रेगुलर साइज है और आप देखें कलेक्टर की वज़े से आज कल दवाईयां डाल कर उसको बढ़ा करने के चक्कर में उन लाइनों को घिसीवी लाइने दिखाई देती है हमारे जो रुद्राक्ष होंगे एकदम खिले हुए होंगे इसमें किसी प्रकार की दवाई का कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा आप देखेंगे इनको लोगों को पता नहीं है तो देखें क्या खुबसूरत दाना है तेरा की तेरा कंपार्टमेंट आपको दिखाई देंगी और इजिनल होती है और असली नेपाल है सर्टिफिकेट के साथ मिलती है नकली साबित करने पर पचास हजार रुपे का नगत इनाम होता है हमारे दुकान पर हमारे स्टोर पर यह तेरा मुख्य रुद्राक्ष की कोई बी और जानकारी चीओगी आप हमसे मिलिए और मैं आपको रुद्राक्ष का और पंडड़ कोई भी पहन सकता है देखिए रुद्राक्ष का कोई साइड इफेक्ट नहीं है आपने अच्छा प् पूति करता है जैसे जोतिस का एक फंड़ा आया कि छटे आठवे बारवे भाव में अगर कोई ग्रह गया तो उसका रतन नहीं पहन सकते और वो राजियोकारक ग्रह है उसकी हमारे को फाइदा चाहिए हमारे को उसका अर्थ चाहिए अपने जीवन में उसके लिए हम पहुंचा पाए दूसरी बात आपको और रुद्राक्षों की में जानकारी देता हूं हमारे हर्जद्वार हरी हर रतन इंपोरियम में जो दुनिया के कलेक्शन रखते हैं जी रुद्राक्ष के बारे में देखेंगे आप पांच मुखी के कलेक्टर साइज है असली नेपा एक मंगल ग्रह के लिए सबसे उत्तम होता विद्यार्थी वर्ग के लिए जो प्लेयर हैं उनके लिए वह अति उत्तम रुद्राक्षों के दूसरा अब मैं पांच मुखी दिखाया यह तीन मुखी का क्लेक्शन देखें आप हमारे पास क्वांटिटी में होता है दुनिया और सौ साल पुराना प्रतिष्ठान है जिसमें क्वालिटी और उसका मनलब ओरिजिनालिटी का आपको हंड़ेट परसंट की गरेंटी मिलेगी और एक सबसे बढ़िया राय मिलेगी कि आपके लिए कौन सा रुद्राक्ष अधी उत्तम रहता है जैसे पंडड़ी आपने त अधी उत्तम क्वालिटी के छे मुकी रुद्राक्ष मिलेंगे हमारे स्टोर पर आपको ऐसे दाने आपको मिलने असंभव होंगे जी 15 mm से लेके और 30 mm, 28 mm, 25 mm तक के साइज होंगे जो बिना किसी दवाई, बिना किसी ट्रीटमेंट के होंगे आज कर बड़े-बड़े लोग क्लेक्टर साइज क्लेक्टर साइज बोलकर व्यक्तियों को दवाईयों द्वारा बड़े किये वे रुद्राक्षों को बीच रहे हैं ऐसा स्कैम चल रहा है बहुत जबर्दस जिनसे आप बचे हमारे स्टोर पर ऐसा कोई काम नहीं होगा है इसी के साथ पंड़की ये साधी प्रभी आ के लिए गोरी शंकर भी हमने सुना बहुत अठ्वात करिंए आप ने यह वरी शंकर शिव और शिवा का असली स्वरूप है जह देखिया कि इतना बढ़ीया कलेक्षण है हमारे पास लुद्राक्ष का गोरी शंकर का जिन व्यक्तियों के व्यवाहिक जीवन में स पुरलब होते हैं जी यह हमारा अनुभव है इस रुद्राक्ष के बारे में जो हम लोगों को प्राप्त करवाते हैं उसके घर बैठे और इन सब चीजों की बिल गरंटी काड हमारे साथ साथ में मिलेगा पंड़ी कुंडली देखकर अगर रुद्राक्ष बताते हैं तो वह अग्दम सटिक काम करता है यह 100% क्योंकि लोगों को यह पता नहीं होता कि मुझे कुंसा रुद्राक्ष पहनना है उसके लिए हमारे श्टोर पर हमारा जूतिश का भी काम है हमारे को मैं खुद पंड़ी तकाज भारदवाज हूं जो हरियर रतन इंपोरियम की समालता हूं और इसके लिए मैं जोतिस का भी काम करता हूं पिछले 12 साल से मेरी प्रेक्टिस है इस चीज़ की इसमें मैं एक साथ मुखी रुद्राक्ष के बारे में भी बताना चाह रहा हूं साथ मुखी जो है व्यापार धन आरजन उन सब के लिए बहुत बढ़िया दीखे क्या मोट जो भी व्यापार करता है जो भी शनीदेव से संबंधित व्यक्ति चाहा रखता है जो धन की व्रद्धी करता है सबसे सस्ता और सबसे अच्छा रुद्राक्ष होता है आपको असली निपाल का और आपके नाम गोत्रों से सिद्ध की आवा मिलता है कुंड़िके बारे में आप जो पूछ रहे थे कि ग्रहों के इस्तिती को देखकर ग्रहों के दशा अंतर दशा प्रत्यंतर दशा जिससे व्यक्ति को कौन सी तैयारी कर रहा है उसकी कैसी प्लैनिंग है उसकी कौन सी इच्छा है कि पूर्ति के लिए हम उसके ग्रह को देखकर उससे रिकमेंड जो द सावन में रुदराक्ष पहनने का बहुत वह होता है देखी न सावन के लिए ही मैं ये क्वालेक्शन को इकटा कर रहा हूं यह जो देख रहे हैं आप मेरे पास सिरफ 2% का क्लेक्शन देख रहे हैं साथ मुखी की क्वालिटी देखिए आप यह मैंने आपको सारी दिखाई अ जो भी शिव भक्त है जिसके मन में शिव के प्रती महबत है जो शिव की बक्ति करता है उसको शिव से जुड़नी के लिए रुदराक्ष अतियावश्यक है उसको हम पांच मुखी का एक दाना उसको फ्री में भी देंगे जो वह अपने घर में जल में डाल कर उसका जल तो उसके जो सिगनल है जो उसकी आध्यात्मिक शक्ति है वो बढ़ती जाएगी जो शिव में बंद जाएगी यह मैंने आपको आठ मुखी दिखाया इसमें आठ लाइने होती है बगवान अश्ट मिनायक बगवान स्री गनेश का सवरूप होता है इसी के साथ मैं नौ पूबने वाले भारी-भारी दाने है ऐसी क्वालिटी अर्दवार में आपको दुनिया में देखने को नहीं मिलेगे हमारे पास यह क्वांटिटी में हर वकत होते है पंदर जी आपने यह भी लिखा हुआ है नकली साबिट करने पर 50,000 रुपे नाम है जी हमारी दुकान प नहीं गिरेगी नहीं ऐसी हमारे पास लाल चंदन सफेज चंदन मलिया गिरी चंदन उनके बहुत क्वालिटी के इत्र वो सब चीजे होती है अब मैं आपने अपने कार्ण पर लिखावाई यह सो साल पुरानी दुकान है हमारे पूरवजों का यह काम है हमारे दादा जी प में में इस रुद्राक्ष की शक्तियां अब इस दस खी का क्वाश्टन देख आ प्यारा क्लेक्ष्ट से इसे रुद्राक्ष देखने को नहीं मिलते ही दुकेकंस आपको दिखाता हूँ जह भगवान धनुमान जी का पता है रुद्रा-वतार हें हें इतने वह आ्हसा र ere क को टी चीहां और यारा मुखी देखने को नहीं मिल ज़ाने में को देखने को नम्मरों पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं विरहों के अनुसार भी यह देखें बारा मुखी बगवान सूर्य के लिए होता है जो एक मुखी की डिमांड रखता है असली नेपाल का एक मुखी रुदराक्ष नहीं आता जी यह तैय है जो भी बेच रहे हैं वो पाप कर रहे हैं और ज़से सित्माला में एक मुखी लगता है तो हम एक दूसरा रुदराक्ष लगाते जिसको बोलते एक मुखी सवार वह हमारे लोगों के पास होता है यही अनुभव की प्रक्रिया है कि आपको सही चीज और सही काम के लिए मिले और आपका काम दंदा बने आपको हमारा ये प्रोग्राम कैसा लगा इसके बारे में बताईएगा कमेंट कीजिएगा अरहर महादेव मित्रो